Hello everyone, welcome to the session today. My name is Shubham Singh Hania and I am your mentor for UGC NET, Paper 1, Paper 2, Commerce and Management. So, आज हम बात करने वाले हैं, Paper 1 के एक बहुत important topic के बारे में, that is communication. और उसमें कुछ दो छोटे से concepts थे, जो हमारी वीडियो में रहे गए थे, तो आज मैं उन्हें cover करने वाला हूँ. So, I hope कि आप ये पूरी वीडियो पूरी तरह देखेंगे ध्यान से, ताकि आप इससे लेटेट जो भी questions आएं, इन concepts से लेटेट, वो आप अच्छी तरीके से कर सकें. इससे पहले अगर आपने हमारे चानल को सब्सकाइब ने किया है, तो उपर दिये वे आई-कार्ड लिंक पर प्लिक करके हमारे चानल को सब्सकाइब कर सकते हैं, और रिसेंट अप्टेट जो भी हैं, या जो भी हम चीज़े अफडेट कर रहे हैं, उसके बारे में आपको सारी information हमारे चानल के थू मिलते रहे हैं. तो पहला important topic जो आज मैं cover करने वाला हूँ, that is intergroup communication. So intergroup communication होता क्या है students? जब भी आप किसी group, दो groups के बीच में communication होती है, या दो forms of groups के बीच में कभी भी किसी से related, किसी form की, किसी भी तरीके की communication होती है, so उसे हम intergroup communication कहते हैं, या फिर association communication कहते हैं. इसे एक छोटे से example से समझते हैं, ताकि हमारा concept और अच्छी तरीके से clear हो जाए. So अगर मैं बात करूँ कि there are two types of groups, let us say A and B. A जो group है, या आपके production department का group है, and जो B जो group है, वो एक finance department का group है. अब यिन दोनों groups के अंदर different different team members हैं, और यहाँ पर A and B group आपस में एक दूसरे से discuss कर रहा है, या फिर आप कह सकते हैं, brainstorming session कर रहा है, relating to, for example, production department ये कह रहा है कि हमें, कितने funds चाहिए, कितना funds procure करने की जौत है, in order to produce the raw material, and finance team उसके अंदर discussion कर रही है, कि based on the limits या जो भी उन्हें budgetary limits दी गई है, उसके basis पर वो कितना funds decipher या फिर transfer कर सकते हैं, तो जब भी कभी दो groups के बीच में discussion होती है, या फिर किसी topic पे communication होती है, तो हम उसे intergroup communication कहते हैं, तो इस concept को हमें बहुत अच्छी से ध्यान रखना है, और बिल्कुल भी confused नहीं होना है, next concept के बारे में बात करते हैं, जो next concept है हमारा, वो है intragroup communication, या फिर जिसे हम कहते हैं, multi-diadic communication, जब भी आप एक ही group के अंदर, within the group, आप कुछ दो या तीन लोग आपस में बात कर रहे हैं, या within the group, जब भी आपस में communication हो रही है, तो उसे हम intragroup communication कहते हैं, इसे भी एक example से समझने की कोशिश करते हैं, अगर for example, हमने ये सोचा कि एक group है, let us say, और उसके अंदर काफी सारे friends का group है, जो आज decide कर रहे हैं, कि वो कौन सी movies देखने जाएं, आज वो कोई movie देखने का plan कर रहे हैं, और वो decide नहीं कर पा रहे हैं, कि आज वो कौन सी movie देखें, तो जब भी इस पटलग group, एक group के अंदर, जो members हैं, वो आपस में जब भी कोई communication करेंगे, अपने team members से जब भी कोई communication करेंगे, और उसके base के कोई भी decision लेंगे, और communication within the group हो रहा है, तो उसे हम intra-group communication कहते हैं, तो ये दो concepts थे, जो हमारे miss हो गए थे, and I would expect कि आप दोनों के बीच में, आपको बहुत ज़ादा clarity हो गई होगी, एक दुबारा से मैं एक बार repeat कर देता हूँ, कि जब भी आप communication किसी group के अंदर करते हैं, या फिर within the group करते हैं, तो उसे हम intra-group communication कहते हैं, और जब भी आप दो groups के बीच में communication करते हैं, तो उसे हम inter-group communication या फिर associative या association-based communication कहते हैं, so these were the two concepts, I hope कि आपको या इन दो-दो concepts सी clarity बहुत अच्छे से मिल गई होगी, अगर आपको लगता है कि आज आज आपने कुछ भी नए सीखा है, तो don't forget to subscribe to our channel, अनोजिन्नल जूजिसी नेट, अगर आप इसके बाद भी आपको कोई query रह गई है, आपकी कोई query है, तो आप हमें comment section में comment करके आपकी query पूछ सकते हैं, अल्सो हमने अपने description box में अपने channel telegram group का link डाल दिया है, अगर आप चाहते हैं हमारे telegram group को join करना, तो आप उस पे click करके हमारे telegram group को join कर सकते हैं, जिस पे हम regular quizzes as well as videos and videos share करते रहते हैं, अगर आप हमारे courses को purchase करना चाहते हैं, तो आप हमारी website पे जाके हमारे courses को भी purchase कर सकते हैं, till then keep studying, keep practicing, thank you and have a nice day.